ओम कृष्णं वंदे जगद्गुरुं। कृष्णं वंदे जगद्गुरुं। कृष्णं वंदे जगद्गुरुं। आगे के श्लोकों में अर्जुन प्रलाप कर रहा है। उसका मन उसके वश में नहीं है, मोह से आविष्ट है। भगवान चुपचाप सुन रहे हैं, कुछ नहीं बोलते, उसको वो पूरा बोलने का मौका दे रहे हैं। यहाँ हमें भी एक बहुत बड़ी सीख मिलती है कि जब सामने का व्यक्ति जो आपसे बात कर रहा है, प्रलाप कर रहा हो, क्रोध में हो, उसकी समझ भ्रमित हो रही हो, आप उस समय केवल शांति से सुने उसे। उसकी जो ये बिखरी बिखरी सी एनर्जी है, उसको क्षीण होने दें। उसको ये बात जब तक समझ न आए कि वो अपनी मुश्किल का हल निकालने में खुद समर्थ नहीं है, जब तक वो खुद आपसे सहायता न मांगे, तब तक आप केवल एक कॉम्पैशनेट लिसनर का रोल अदा करें। शांति से सुने और समझने की चेष्टा करें कि उसके मन बुद्धि में क्या घट रहा है, किस स्थान पर खड़े होकर वो बात कर रहा है, प्रलाप कर रहा है या क्रोध आदि जो भी वो कर रहा हो, उसे सुने। वही भगवान कर रहे हैं और अब हम भी वही करेंगे। पहला अध्याय इकतीसवें से छियालीसवें श्लोक का अध्ययन करते हैं। केवल सुनेंगे कि अर्जुन भगवान को क्या-क्या रीजनिंग्स दे रहा है, लॉजिक दे रहा है अपने कर्तव्य विमूढ़ होने को ठीक ठहराने के लिए। आइए इन श्लोकों का अध्ययन करते हैं। पहले संस्कृत में आप मेरे पीछे पीछे उच्चारण करिए, इससे आपका उच्चारण भी शुद्ध होगा।
अर्जुन कह रहा है, निमित्तानि च पश्यामि विपरीतानि केशव। न च श्रेयोनुपश्यामि हत्वा स्वजनमाहवे। न काङ्क्षे विजयं कृष्ण न च राज्यं सुखानि च। किं नो राज्येन गोविन्द किं भोगैर्जीवितेन वा। येषामर्थे काङ्क्षितं नः राज्यं भोगा सुखानि च। त इमेव स्थिता युद्धे प्राणांस्त्यक्त्वा धनानि च। आचार्या पितरः पुत्राः तथैव च पितामहाः। मातुला श्वशुरा पौत्राः श्याला सम्बन्धिंस्तथा। एतान्न हन्तुमिच्छामि घ्नतोऽपि मधुसूदन। अपि त्रैलोक्यराज्यस्य हेतो किं नु मही कृते। निहत्य धार्तराष्ट्रान्नः का प्रीतिः स्याज्जनार्दन। पापमेवाश्रयेदस्मान् हत्वैतानाततायिनः। तस्मान्नार्हा वयं हन्तुं धार्तराष्ट्रान् स्वबान्धवान्। स्वजनं हि कथं हत्वा सुखिनः स्याम माधव।
यद्यप्येते न पश्यन्ति लोभोपहतचेतसः। कुलक्षयकृतं दोषं मित्रदोहे च पातकम्। कथं न ज्ञेयमस्माभिः पापादस्मान्निवर्तितुम्। कुलक्षयकृतं दोषं प्रपश्यद्भिर्जनार्दन। कुलक्षये प्रणश्यन्ति कुलधर्मा सनातनः। धर्मे नष्टे कुलं कृत्स्नम् अधर्मो बिभर्त्युत। अधर्माभिभावत् कृष्ण प्रदुष्यन्ति कुलस्त्रियः। स्त्रीषु दुष्टासु वार्ष्णेय जायते वर्णसङ्करः। संकरो नरकायैव कुलघ्नानां कुलस्य च। पतन्ति पितरो ह्येषां लुप्तपिण्डोदकक्रियाः। दोषैरेतैः कुलघ्नानां वर्णसङ्करकारकैः। उत्साद्यन्ते जातिधर्माः कुलधर्माश्च शाश्वताः। उत्सन्नकुलधर्माणां मनुष्याणां जनार्दन। नरके नियतं वासः भवतीत्यनुशुश्रुम। अहो बत महत्पापं कर्तुं व्यवसिता वयम्। यद्राज्यसुखलोभेन हन्तुं स्वजनमुद्यताः। यदि माम् अप्रतीकारम् अशस्त्रं शस्त्रपाणयः धार्तराष्ट्रारणे हन्युः तन्मे क्षेमतरं भवेत्।
अर्जुन भगवान को कह रहे हैं, हे केशव, मैं विपरीत लक्षणों को देख रहा हूँ और युद्ध में स्वजन समुदाय को मारकर कोई भी कल्याण होता नहीं देख रहा। हे कृष्ण, मैं न तो विजय चाहता हूँ और न राज्य, न सुख ही। हे गोविंद, हमें ऐसे राज्य से क्या प्रयोजन है? अथवा ऐसे भोगों से और जीवन से भी क्या लाभ होगा? हमें जिनके लिए राज्य, भोग और सुख आदि अभीष्ट हैं, वे ही ये सब धन और जीवन की आशा को त्याग कर युद्ध में खड़े हुए हैं। गुरुजन हैं, ताऊ चाचे, लड़के और उसी प्रकार दादे, मामे, ससुर, पौत्र, साले तथा और भी संबंधी लोग इस युद्ध क्षेत्र में खड़े हुए हैं। हे मधुसूदन, मुझे मारने पर भी अथवा तीनों लोकों के राज्य के लिए भी मैं इन सबको मारना नहीं चाहता। फिर पृथ्वी के राज्य के लिए तो कहना ही क्या है, मैं इन्हें मारना नहीं चाहता हूँ। हे जनार्दन, धृतराष्ट्र के पुत्रों को मारकर हमें क्या प्रसन्नता होगी? इन आतताइयों को मारकर तो हमें पाप ही लगेगा ना। इसलिए हे माधव, अपने ही बांधव धृतराष्ट्र के पुत्रों को मारने के लिए हमें प्रयत्न नहीं करना चाहिए, क्योंकि अपने ही कुटुंब को मारकर हम कभी सुखी नहीं रह पाएँगे। यद्यपि लोभ से भ्रष्ट चित्त हुए ये लोग कुल के नाश से उत्पन्न दोष को और मित्रों से विरोध करने में पाप को नहीं देखते, तो भी हे जनार्दन, कुल के नाश से उत्पन्न दोष को जानने वाले हम लोग तो इस पाप से हटने का विचार करें।
कुल के नाश से सनातन कुल धर्म नष्ट हो जाते हैं। धर्म के नाश हो जाने पर संपूर्ण कुल में पाप भी बहुत फैल जाता है। हे कृष्ण, पाप के अधिक बढ़ जाने से कुल की स्त्रियाँ अत्यंत दूषित हो जाती हैं। और हे वार्ष्णेय, स्त्रियों के दूषित हो जाने पर वर्ण संकर उत्पन्न हो जाता है। वर्ण संकर कुल घातियों को और कुल को नरक में ले जाता है। लुप्त हुई पिंड और जल की क्रिया वाले, अर्थात श्राद्ध और तर्पण से वंचित, इनके पितरलोक भी अधोगति को प्राप्त होते हैं। इन वर्ण संकर कारक दोषों से कुलघातियों के सनातन कुल धर्म और जाति धर्म भी नष्ट हो जाते हैं। हे जनार्दन, जिनका कुल धर्म नष्ट हो गया है, ऐसे मनुष्यों का अनिश्चित काल तक नरक में वास होता है, ऐसा हम सुनते आए हैं। हा, शोक, हम लोग बुद्धिमान होकर भी इतना महान पाप करने को तैयार हैं। हम लोग राज्य और सुख के लोभ से स्वजनों को मारने के लिए उद्यत हो गए हैं। ये शोक की बात है। और अंत में अर्जुन कहते हैं, यदि मैं शस्त्र रहित भी हूँ और मेरा सामना करने वाले शस्त्र हाथ में लिए हुए ये धृतराष्ट्र के पुत्र रण में मुझे मार भी डालें, वह भी मैं समझता हूँ कि अधिक कल्याणकारक होगा। बहुत बार ये देखा जाता है कि हम मन के किसी एक दोष को बहुत महत्व दे रहे होते हैं, उसको हटाने की चेष्टा में दूसरे दोष जो मन में उठ जाते हैं उन पर हमारी नज़र भी नहीं जाती।
जैसे ऐसा देखा जाता है कि कई लोग ब्रह्मचर्य को, काम वासना को जीतने पे बहुत ज़ोर देते हैं, पर जो बाकी के दोष हैं मन के, लोभ, क्रोध, घमंड, सुपीरियॉरिटी कॉम्प्लेक्स, हठधर्मिता आदि, मोह, उन पर उनकी नज़र जा ही नहीं रही होती कि ये सब भी दोष हैं, इनको भी हटाना चाहिए। यहाँ अर्जुन लोभ के दोष से, संग्रह के दोष से तो परिचित है, राज्य सुख, भोग विलास से तो परिचित सा दिख रहा है, कह रहा है कि ये मुझे सब नहीं चाहिए। लोभ के लिए, संग्रह के लिए, राज्य सुख के लिए मैं किसी को मारना नहीं चाहता। ये तो बहुत अच्छी बात थी, पर इसके साथ साथ जो उसके मन में मोह का दोष आ गया है, वो उससे अनभिज्ञ है। उस मोह के दोष के कारण वो अपने कर्तव्य से च्युत हो रहा है, हट रहा है। उसे श्री कृष्ण ने नहीं बताया था युद्ध से पहले कि युद्ध करना तेरा कर्तव्य है। वो खुद को क्षत्रिय मानता है, योद्धा मानता है। वो खुद जानता है कि युद्ध करना और खासकर धर्म की रक्षा के लिए, धर्मपरायण लोगों की रक्षा के लिए, कमजोरों की रक्षा के लिए, ये उसका कर्तव्य कर्म है, ये उसका धर्म है। अब वो लोभ के आर्गुमेंट्स दे रहा है, संग्रह के, भोग आदि के आर्गुमेंट्स दे रहा है और उन आर्गुमेंट से अपने को ठीक ठहराने की कोशिश कर रहा है कि जो मैं सोच रहा हूँ वो मैं ठीक सोच रहा हूँ, मुझे राज्य नहीं चाहिए, भोग नहीं चाहिए। पर तेरे धर्म का क्या हुआ? जो एक आतताई तेरे सामने खड़ा है और उसकी फौज खड़ी है, उसके रहते समाज में क्या धर्म का उत्थान हो सकता है? क्या वो एक आइडियल एग्जाम्पल सेट कर रहा है? वो सारी चीज़ें तू भूल गया और फजूल के आर्गुमेंट्स दे रहा है, प्रलाप कर रहा है। भगवान आने वाले श्लोकों में उसके इस मोह को दूर करने वाले हैं।
उसको केवल ठीक रास्ता बताने वाले हैं। युद्ध तो उसी से करवाएँगे, भगवान खुद युद्ध नहीं करेंगे। वो तो केवल एक जो पर्दा पड़ा है उसके मन पर, बुद्धि पर, चित्त पर, उसको ज्ञान से हटाएँगे। और प्रथम अध्याय का अंतिम श्लोक है, संजय धृतराष्ट्र से कह रहे हैं, संजय उवाच एवमुक्त्वार्जुन संख्ये रथोपस्थ उपाविशत् विसृज्य सशरं चापं शोक संविघ्न मानसः। संजय कहते हैं, ऐसा कहकर शोकाकुल मन वाले अर्जुन बाण सहित धनुष का त्याग करके युद्ध भूमि में रथ के मध्य भाग में बैठ गए। अर्जुन इतना शोकाकुल है कि उससे खड़ा ही नहीं हुआ जा रहा, गांडीव हाथ से छूट गया है, बुद्धि काम नहीं कर रही, मन बहुत भ्रमित है। अब वो श्री कृष्ण की तरफ ताक रहा है कि मुझे रास्ता दिखाओ। यहाँ पहला अध्याय खत्म होता है। ओम तत्सत इति श्रीमद्भगवद्गीतासूपनिषत्सु ब्रह्म विद्यायां योगशास्त्रे श्रीकृष्णार्जुन संवादे अर्जुन विषाद योगो नाम प्रथमोऽध्यायः। हरि ओम तत्सत, हरि ओम तत्सत, हरि ओम तत्सत। श्री कृष्णार्पणमस्तु। श्री रामकृष्णार्पणमस्तु। हरि ओम तत्सत।